आज की वीडियो के इंदर हम रेड्मी नोट 9 की अन्बोक्सिंग करने वाले हैं इस स्मार्टफॉन को मैंने एमेजों से सिर्फ 11,000 रुपीज में पर्चेस किया है और मेरे साब से ये काफी अच्छी डील है इसके दो और भी मोडल आते हैं प्रो एंद प्रो मैक्स जिनकी अन्बोक्सिंग और रिव्यू वीडियो हमारे चैनल पर काफी जल्दी आने वाली है अगर बात करूं रेड्मी नोट 9 की तो इसके बॉक्स के उपर जो प्राइस मेंशन है वो है 15,000 रुपीज और साथ ही में नीचे Made in India भी लिखा हुआ है अगर मैं आप लोगों को इस फोन के कुछ स्पेक्स बताऊं तो यहां पर हमें 48 मेगा पिक्सल का AI कॉर्ड केमरा सेटप देखने के लिए मिलता है साथ ही में MediaTek Helio G85 प्रोसेसर एक Full HD प्लस Dot Notch डिस्पले, 5020 mAh की बैटरी और 22W का चार्जर भी बॉक्स में इंक्लूडड है नंबर्स काफी बड़े-बड़े हैं चलिए actual product को भी हम देखते हैं मैं आप लोग को पहली बता दूँ इस product की जो best buy link है वो आपको description में देखने के लिए मिल जाएगी जल्दी से हम box को खूलते हैं तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं box को open करते ही हमें सबसे पहले एक pouch देखने के लिए मिलता है वो basically इसके अंदर phone का cover और documents होती है जो phone है वो हमें यहाँ पर देखने के लिए बिलता है और इसको मैंने जैसे हाथ में hold किया यह मुझे हलका सा बलकी लगा अभी मैं note 9 pro max को भी unbox कर चुका हूँ वो काफी बड़ा phone है पर हाथ में पकड़ने में comfortable लगता है हाला कि note 9 थोड़ा बलकी लग रहा है अगर बात करूं charger की तो charger का size देखे मैं actually impressed हूँ क्योंकि 22 वर्ट का charger इतने compact design में रेडवी ने यहाँ पर काफी अच्छा काम किया है आप जो है charger की यहाँ पर rating भी बढ़ सकते हैं अगर मैं बात करूं यहाँ पर हमें type A to type C cable भी देखने के लिए मिल जाती है जो केबल की quality है वो decent है पर जो length है वो थोड़ी सी कम है तो दोस्तो सबसे पहले इस pouch को चेक कर लेते हैं तो यहाँ पर हमें सबसे पहले कुछ paper work देखने के लिए मिलता है और मेरे साब से आज के time में user manual कोई भी नहीं पड़दा इसी के साथ में हमें हमारा soft TPU case देखने के लिए मिलता है जो case की quality है वो काफी cheap है basically आपके phone को गिरने से तो नहीं बचा पाएगा पर कुछ scratches या smudges से जरूर protect करेगा साथ ही में यह black है तो यह time के साथ yellowish भी नहीं होगा अगर मैं बात करूँ phone की तो phone को मैंने जैसे ही wrapper में से निखाला मैंने सबसे पहली चीज नोटिस करी वो यह है कि 9 pro max हाथ में ज्यादा premium feel होता है और Redmi Note 9 थोड़ा कम premium feel होता है इसी के साथ में जो मैंने दूसरी चीज नोटिस करी वो यह है कि इसका fingerprint scanner backside पर है और 9 pro max में वो side mounted है यहाँ पर आपको कुछ IMI stickers देखने के लिए मिलते हैं और नीचे Redmi की branding है जो देखने में काफी minimalistic लग रही है पहले यहाँ पर कुछ और भी फोन है वो power on हो चुका है यह MIUI 11 पर अभी चल रहा है और साथ में आपको यहाँ पर MIUI 12 का भी support देखने के लिए मिलेगा side में आपको power button और volume up and down buttons देखने के लिए मिलते हैं उपर की तिरफ noise cancellation mic और IR blaster है दोस्तो Redmi Note 9 का मैं completely setup कर चुका हूं और अभी मैं आपको इसका overview देत अभी मैं आपको इसके camera की बारे में बताता हूं यहाँ पर हमें चार camera देखने के मिलते हैं जो main lens है वो है 48 megapixel f 1.8 aperture के साथ साथ ही में है ultra wide lens 8 megapixel का f 2.2 aperture के साथ और दो यहाँ पर और lenses हैं एक है macro एक है depth दोनों का जो aperture है वो है f 2.4 और मेरे हिसाब से macro lens और depth lens देने की कोई भी जरूत नहीं थी पर फिर भी Redmi ने हमें यहाँ पर provide किया है तो हम उसको utilize कर सकते हैं और 13 megapixel की selfie देखने के लिए मिलती है अगर बात करो display की तो display full HD plus है काफी clear और bright है पर कुछ problems भी है जैसे कि जो whole punch camera है उसके आसपास screen bleeding issues है जो कि आपके लिए काफी major problem हो सकती है अगर आ तो आपको पता नहीं चलेगा फर white color खोलने पर पता चल जाता है जल्दी से में एक display का test करके देख लेते हैं यहाँ पर मैं आपको एक video play करके दिखाने वाला हूं वैसे जो display की brightness है उससे में काफी आधा हमेज़ हूं काफी अच्छी brightness हमें आपर देखने के लिए मिलती है जो hole punch camera है वो थोड़ी problem आपके लिए create कर सकता है जोकि screen bleeding का जो issue है अगर आप रात के time phone यूज़ करोगे तो वो आपको जादा notice में आएगा चलिए जल्दी से में आपको एक video play करके दिखायेता हूं तो यहाँ पर जो colors, contrast या saturation है वो तो काफी अच्छी है brightness भी काफी कर सकता हूं अभी मैं आपको speaker का भी टेस्ट करके दिखायेता हूं जिससे आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि हमें कैसा speaker देखने के लिए मिलता है चलिए जल्दी से में music play करता हूं और आप इसको सबसे पहले सुनिए जो speaker की quality है वो decent है पर loud volume पर आपको हलका सा dribble feel होगा जो इसकी vibration motor है उसके बारे में मैं explain नहीं कर सकता वो जब आप phone को use करोगे तब ही आपको पता चलेगा 9 pro max की जो vibration motor है वो काफी अच्छी है और आपको haptic feedback वहाँ पर provide किया गया है पर Redmi Note 9 के अंदर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है vibration motor okay है पर मैं इसको ज़्याद अच्छा नहीं बोलना चाहूंगा चलिए जल्दी से camera test भी करके देख लेते हैं तो यहाँ पर हम phone के charger की photos कीचने वाले हैं जो main lens है उसमें मुझे हलके से focus के issue लगे पता नहीं वो क्यों है पर मुझे यहाँ पर मैंने कई बार tap किया पर फिर भी वो charger पर focus नहीं कर पाया अगर मैं आपको photo दिखाऊं तो आप देख सकते हो photo बिल्कुल bloody है phone ने वहाँ पर focus ही नहीं किया जो बाकी के lenses है जैसे कि ultra wide या two times zoom उनमें कोई भी problem नहीं आई focus आराम से हो गया पर जब मैं main lens से focus करने की कोशिच कर रहा था तो मुझे हाँ पर काफी problem face करनी बढ़नी थी इसे smartphone में बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो काफी अच्छी हैं और काफी चीजें बहुत बेकार भी हैं जिनके बारे में review के अंदर detail में बात करूँगा आज की वीडियो में इतना ही अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो please इस वीडियो को कर दीजे like साथ में हमारे youtube channel को कर दीजे subscribe मिलता हूँ आप लोग उस अगली वीडियो में तब तक के लिए stay techie stay connected